Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों, मध्य प्रदेश शासन जेल विभाग के अंतर्गत सहायक जेल अधीक्षक की सीधी भर्ती के रिक्त पदों पर भर्ती हेतु चयन परीक्षा 2022-23 का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। दोस्तों, ये जो विज्ञापन है सहायक जेल अधीक्षक का, तो व्यापम में, व्यापम के अंतर्गत या कहें मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन बोर्ड के अंतर्गत जो वन रक्षक और जेल प्रहरी की वैकेंसी पब्लिश हुई थी, उसमें इसको ऐड कर दिया गया है नए वैकेंसी के रूप में। फ्रेंड्स, हम इसका डिटेल देखेंगे, उसके पहले हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं यदि चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यदि हम यहाँ पे बात करें नंबर ऑफ पद कितने होंगे, वैकेंसी कितनी होगी, तो ये है 33 पद रहेंगे इसमें। अब इसमें देखिए जो पद नाम है, वेतनमान और शैक्षणिक योग्यता। दोस्तों, इसमें सहायक जेल अधीक्षक कार्यपालिक पद है और इसमें 33 पद हैं। वेतनमान जो दिया हुआ है लेवल 7 है, 7 सीपीसी मध्य प्रदेश सरकार का, ये 36,200 से 1,14,800 रहेगा। और जो सितंबर 2019 का परिपत्र है, इसके अनुसार वेतनमान का न्यूनतम प्रथम वर्ष 70%, द्वितीय वर्ष 80% और तृतीय वर्ष 90% स्टाइपेंड के रूप में देय होगा। लेकिन यदि यही पद यदि पीएससी से निकालते तो यहाँ पे मूल वेतन पहले साल से ही देना होता। अब आइए देखते हैं और डिटेल इसमें क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे है दोस्तों जो डिस्ट्रीब्यूशन है पद का, जो 33 पोस्ट है उनका। तो आप यहाँ पे देखें, मैं यहाँ पे जो ये आरक्षित पद हैं ये यहाँ पे मेंशन करूँ किया है। तो यहाँ देखिए अनारक्षित जो है 9 पद हैं, ईडब्ल्यूएस के 4 हैं, अनुसूचित जाति के 2 हैं, अनुसूचित जनजाति के 4 हैं और अन्य पिछड़ा वर्ग के हैं 14 पद। इस तरह ये टोटल हो रहे हैं 33। अब आइए देखते हैं इसेंशियल qualification. तो कैंडिडेट को मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि उत्तीर्ण होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए। शारीरिक मापदंड, पुरुष अभ्यर्थी के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, महिला अभ्यर्थी के लिए 155 सेंटीमीटर और चेस्ट एक्सपेंडेशन होना चाहिए बिना फुलाए। पुरुष अभ्यर्थी के लिए 84 सेंटीमीटर और फुलाने के पश्चात होना चाहिए 89 सेंटीमीटर। आवेदक की दोनों आँखों की दृष्टि सामान्य होना चाहिए, शारीरिक रूप से अपंग नहीं होना चाहिए, नाकनी, फ्लैट फुट या कोई दृष्टि दोष नहीं होना चाहिए, चिकित्सीय दृष्टि से मेडिकली फिट होना चाहिए। इसीलिए इसमें जो सहायक जेल अधीक्षक की पोस्ट है, निःशक्त जन हेतु आरक्षण निर्धारित नहीं किया जाता।
अब आइए और देखते हैं नागरिकता। भारत का नागरिक हो, नेपाल का नागरिक हो सकता है। मध्य प्रदेश सिविल सेवा भर्ती नियम उन्नीस सौ इकसठ के लागू नियम के अंतर्गत प्रमाण पत्र दिया जाना आवश्यक है। अब आते हैं आयु सीमा में। तो दोस्तों, पुरुष आवेदक के लिए सामान्य और अनारक्षित कैटेगरी में न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 33 वर्ष की आयु रखी गई है। महिला आवेदक अनारक्षित वर्ग पुरुष, महिला आवेदक अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, प्रशासकीय निगम मंडल स्वशासी संस्था के कर्मचारी तथा नगर सैनिक के लिए पाँच साल की इसमें और छूट रहेगी और ये होगा टोटल थर्टी एट ईयर्स। जो एज की कैलकुलेशन होगा वो एक जनवरी 2023 को होगा, तेईस का बेस बना के किया गया है। और देखते हैं इसमें प्रमुख बिंदु क्या है। परीक्षा योजना देख लें दोस्तों, तो मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्त किए जाएंगे और ये सारी चीज़ें आपको जो कर्मचारी चयन मंडल की साइट है E S B dot M P dot G O V dot in पर उपलब्ध होंगे। इसी तरह जो प्रवेश पत्र है वो भी आपको यहाँ ही मिलेगा, यहाँ से ही आपको डाउनलोड करना होगा। इसमें परीक्षा की योजना की बात करें तो दो चरण होंगे इसमें। पहला होगा आपका लिखित परीक्षा, जिसमें सौ प्रश्न होंगे, सौ अंकों के होंगे और समयावधि रहेगी दो घंटे की। सिलेबस की बात करें तो दोस्तों सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य गणित एवं सामान्य विज्ञान के स्नातक स्तर के प्रश्न सम्मिलित रहेंगे। इसके बाद बनेगी मेरिट सूची। मेरिट सूची के आधार पर फिर आपको शारीरिक प्रवीणता टेस्ट और शारीरिक नाप जोख के लिए बुलाया जाएगा। इसमें शारीरिक प्रवीणता टेस्ट की बात करें फिजिकल की, तो दोस्तों इसमें होगा 800 मीटर की दौड़। पुरुष अभ्यर्थी के लिए इसको पार करना होगा दो मिनट पचास सेकंड में, महिला के लिए होगा चार मिनट जीरो जीरो सेकंड चार मिनट में। गोला फेंक बीस फीट का, गोले का वजन रहेगा सात दशमलव दो छः किलोग्राम। बीस फीट फेंकना होगा और सोलह फीट फेंकना होगा क्वालिफाई होने के लिए। चार किलोग्राम वजन रहेगा गोले का महिलाओं के लिए। यदि दौड़ में क्वालिफाई नहीं करता तो गोला फेंक में भाग नहीं लिए देने जाएगा और वहीं से उसको वापस कर देंगे। शारीरिक प्रवीणता परीक्षा केवल क्वालिफाइंग के रूप में होगी, इसका कोई मार्क्स नहीं जुड़ेगा। क्वालिफाइंग मेरिट आपकी जो चयन सूची है रिटन टेस्ट की, उसी से ही बनाई जाएगी। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन रहा, मुख्य मुख्य चीज़ें इसमें मैंने कवर की है। ये दोस्तों जो है वन रक्षक, क्षेत्र रक्षक और जेल प्रहरी, जेल विभाग के अंतर्गत जेल प्रहरी एवं सहायक जेल अधीक्षक कार्यपालिक, सहायक जेल अधीक्षक को अभी इसमें जोड़ा गया है। तो दोस्तों इसमें जो आवेदन पत्र भरने की प्रारंभिक तिथि है 20 जनवरी से शुरू होगी और 3 फरवरी 2023 तक इसको चलना है। 8 फरवरी 2023 तक इसमें आपका करेक्शन होगा, पाँच सौ रुपये की fees लगेगी। अनारक्षित अभ्यर्थी के लिए अनुसूचित जात जनजात पिछड़ा वर्ग निःशक्त जन मध्य प्रदेश के मूल निवासियों के लिए ढाई सौ रुपये शुल्क होगा। सीधी भर्ती बैकलॉग के लिए कोई शुल्क नहीं होगा। बाकी पोर्टल चार्ज वगैरह जो रहेंगे रहेंगे। और इसमें यदि हम एग्ज़ाम की बात करें तो दोस्तों ये ग्यारह फरवरी सॉरी ग्यारह मई 2023 से प्रारंभ होगा। ग्यारह मई 2023 से प्रारंभ होगा। फ्रेंड्स रिक्वेस्ट कर रहे हैं यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नए नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।